Hello dear students, once again welcome back to our channel gyanlab. So बहुत सारे बच्चों की रिक्वेस्ट थी कि मैम हमको बायो के इंपॉर्टेंट डायग्राम्स और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस चाहिए, बोर्ड के हिसाब से क्या कौन से डायग्राम इंपॉर्टेंट हैं, कौन से क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं। तो मैं आज आपके लिए जो वीडियो लेकर आई हूँ इसमें मैं आपको बताने वाली हूँ important diagrams of biology from chapter one, from chapter one to chapter eight. कौन से डायग्राम्स आपको करने चाहिए, कौन से डायग्राम्स के आने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। मैं आपको दो चीज़ें बताने वाली हूँ। सबसे पहली बात कि कौन सा डायग्राम आपको क्वेश्चन में दिया जाता है और लेबल करने के लिए पूछा जाता है, और कौन सा डायग्राम आपको ड्रॉ करने के लिए बोला जाता है। तो जहां पर आपको एल दिखाई देगा समझ जाना कि वहां पर आपको वो डायग्राम लेबल करने के लिए आएगा, और जहां पर आपको डी लिखा हुआ दिखेगा समझ जाना कि ये डायग्राम आपको ड्रॉ करने के लिए पूछा जा सकता है एग्जाम में। नाउ वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोल रही हूँ मैं कि मैंने क्वेश्चन पेपर सेट नहीं किया है, इसीलिए मुझे एग्जैक्टली नहीं पता कि क्वेश्चन पेपर में क्या आने वाला है। और इस साल आपका डिलीटेड नॉन डिलीटेड यानी कि पूरा हंड्रेड परसेंट पोर्शन आपको एग्जाम में आने वाला है, कुछ भी डिलीटेड नहीं है। तो इसीलिए मैं जो कुछ भी बता रही हूँ अपने एक्सपीरियंस और अपने एनालिसिस के बेसिस पे बता रही हूँ। हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं दे रही हूँ कि यही क्वेश्चन आएंगे, बट मैंने लास्ट ईयर जो क्वेश्चंस प्रेडिक्ट किए थे एग्जैक्टली वही क्वेश्चन आए थे। सत्तर में से फिफ्टी फाइव मार्क्स का पेपर मेरे बताए हुए क्वेश्चन से आया था। तो इसीलिए थोड़ा सा आप ट्रस्ट करके जो डायग्राम्स मैं बता रही हूँ वो प्रैक्टिस करके जा सकते हैं, क्योंकि डायग्राम रिलेटेड क्वेश्चन आपके बोर्ड्स में कम से कम आठ से दस मार्क्स के लिए आते हैं। मतलब या तो लेबलिंग करने के लिए पूछा जाता है या तो ड्रॉ करने के लिए पूछा जाता है। सो प्लीज़ इस वीडियो को सीरियसली देखना और स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा वीडियो देखना, टेक्स्ट बुक साथ में लेकर बैठो और अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर कर देना, ताकि जो नालायक बच्चे जिन्होंने अब तक बुक नहीं खोली है वो बुक खोल के पढ़ना स्टार्ट कर सके। और वीडियो की स्टार्टिंग में एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट कर देती हूँ कि जनवरी में हम वन शॉट सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं, live one shot lecture, live या रिकॉर्डेड जो भी है, बट वन शॉट लेक्चर्स हम अपलोड करने वाले हैं, जिसमें आपका डिलीटेड सिलेबस भी इंक्लूडेड होगा। ठीक है, सो आपके लिए ये काफ़ी अच्छी गुड न्यूज़ है कि हम आपका जो भी पेंडिंग पोर्शन है वो कंप्लीट करेंगे with the help of one shot, और ये वन शॉट बायो और फिजिक्स दोनों का होगा। तो यू कैन गेट हैप्पी। आप तब तक बाकी का कंटेंट कवर करके रखो ताकि जब हम लाइव ले सके तो आप अपने डाउट्स क्लियर कर सको। So let's start with our today's video. सबसे पहले मैं स्टार्ट करती हूँ चैप्टर नंबर फर्स्ट के साथ। चैप्टर नंबर वन और चैप्टर नंबर टू, ये दो ऐसे चैप्टर्स हैं जिनमें से आपको सब कुछ करना है, मतलब इसमें से कुछ भी स्किप करने लायक नहीं है। तो चैप्टर नंबर वन का वेटेज कितना होता है? It is approximately eight marks. Chapter number one जो है ये अप्रोक्सीमेटली बोर्ड में सेवन टू एट मार्क्स के लिए आता है। अब देखो इसमें से जो फर्स्ट डायग्राम है ये ड्रॉ करने के लिए नहीं आएगा, सेकंड डायग्राम ड्रॉ करने के लिए नहीं आएगा, लेकिन ये वाला जो डायग्राम है ग्राफ्टिंग वाला, इसमें आपको लेबलिंग पूछ सकते हैं।
कि अगर आप रूटेड प्लांट का स्टेम यूज़ करते हो तो उसको क्या बोलते हैं, और दूसरे प्लांट का आप अगर अपर पार्ट यूज़ करते हो तो उसको क्या बोलते हैं। तो रूटेड प्लांट के स्टेम को स्टॉक बोलते हैं और जिसका अपर पार्ट लेते हैं उसको बोलते हैं स्कियॉन। तो आपको यहाँ पर लेबलिंग पूछी जा सकती है। फिर उसके बाद इसी पेज पे आपको एक्टिविटी वाला जो डायग्राम दिया गया है, यहाँ पे भी आपको लेबलिंग्स पूछी जा सकती है क्योंकि ये आपके टेंथ स्टैंडर्ड में था, टेंथ और इलेवेंथ स्टैंडर्ड में। फिर इसके बाद ये देखो डायग्राम नंबर 1.4, ये बहुत इंपॉर्टेंट डायग्राम है। ये आपको ड्रॉ करने के लिए भी आ सकता है और आपको इसको लेबल करने के लिए भी पूछा जा सकता है, या इसके मेम्ब्रेन का फंक्शन पूछा जा सकता है। एपिडर्मिस का फंक्शन होता है प्रोटेक्शन, मिडल लेयर का फंक्शन क्या होता है, टेपटम, स्पोरोजिनस टिश्यू, एंडोथीशियम, इनके फंक्शंस क्या होते हैं। ज़्यादा करके ये वाला डायग्राम नहीं आता, बट आपको ये डायग्राम कंपलसरी करके जाना है। TS of anther, TS of anther होने के बाद माइक्रोस्पोर का डेवलपमेंट, ये डायग्राम आपको पूरा ड्रॉ करके आना चाहिए क्योंकि इसका बीच का स्टेज दे देंगे और उसका लेबल करने पूछेंगे। मतलब समझो आपको ये वाला डायग्राम दिया है और यहाँ से लेबल निकाल के बोला है ए एंड बी, अब इसको बताओ क्या है ये, तो ऐसे लेबलिंग भी पूछी जा सकती है। या आपको ये डायग्राम दिया है और इसमें आपको पूछा है कि label the diagrams, label the cell organelles, तो आपको लेबलिंग तभी आएगी जब आपको वो डायग्राम याद होगा। तो इसको आप ड्रॉ करके प्रैक्टिस करो क्योंकि ये शॉर्ट नोट में भी क्वेश्चन आता है। फिर ओव्यूल, ये सारे टीचर्स का फेवरेट क्वेश्चन है, इसमें से भी आपको लेबलिंग के लिए आ सकता है या ड्रॉ करने के लिए पूछा जा सकता है। और ये डेवलपमेंट ऑफ फीमेल गैमेटोफाइट, ये तीन डायग्राम ना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कौन से तीन डायग्राम? एक टीएस ऑफ एंथर वाला, ये वाला डायग्राम सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक ये ओव्यूल वाला डायग्राम और एक ये साइकिल वाला डायग्राम, क्योंकि इससे रिलेटेड नीट में भी क्वेश्चन आता है, सीईटी में भी क्वेश्चन आता है। अगर आपको ये एक डायग्राम याद है तो डायग्राम के बेसिस पे आप चार पांच क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हो, which is a very good deal, right. Okay, फिर इसके बाद ये सारे डायग्राम्स नहीं आते हैं आपको, ज़्यादा से ज़्यादा आपको पूछा गया तो क्या पूछा जाएगा कि मेज के मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को क्या बोलते हैं, टैसल, बस इतना ही याद रखना है, ठीक है। यहाँ पे आपको एग्जाम्पल याद रखना है। ओके, वो सब डायग्राम से रिलेटेड नहीं है। मैं आपको इस वीडियो में क्या बता रही हूँ कि आपको डायग्राम कौन से कौन से करके जाने हैं। ये वाला जो डायग्राम है इसकी लेबलिंग आपको आ सकती है, दिस इज इंपॉर्टेंट, आपको ये कंपलसरी देख के जाना है कि आपका पोलन ट्यूब कहाँ से एंट्री लेता है तो उसको क्या बोलते हैं। फिर उसके बाद डबल फर्टिलाइजेशन का डायग्राम, डबल स्टार मार्क, ये चौथा डायग्राम है जो बहुत इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर का। उसके बाद टाइप्स ऑफ एंडोस्पर्म का लेबलिंग आता है, आपको डायग्राम दे देंगे, आपको बोलेंगे identify the type of endosperm, कि ये कौन सा एंडोस्पर्म है, ये कौन सा एंडोस्पर्म है, ये कौन सा एंडोस्पर्म है, तो आपको आइडेंटिफाई करने बोलेंगे। और इसमें से आपको ज़्यादा करके ये तो नहीं आएगा, लेकिन ये वाला स्टेज आता है, ये जो स्कूटेलम है ना, इसको देखो मैंने पहले से स्टार मार्क करके रखा है, इसको और स्टार मार्क कर सकते हो क्योंकि ये आपके मोनोकॉट का एम्ब्रियो है। तो ये ड्रॉ करने के लिए भी आता है, लेबल करने के लिए आता है। ये सारे स्टेप्स आपको नहीं पूछेंगे, बट यहाँ पर ये वाला डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, लास्ट वाला स्टेज।
ये होने के बाद मोनोकॉट सीड, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसका भी आपको डायग्राम आ सकता है, या एल्यूरोन लेयर को लेबल करने पूछेंगे, या सीलियोटाइप को लेबल करने पूछेंगे, या स्कूटेलम को लेबल करने पूछेंगे, तो इसका लेबलिंग्स भी पूछा जा सकता है। इसका लेबलिंग आएगा, ड्रॉ करने के लिए नहीं पूछेंगे, ठीक है। Okay, that's it from the first chapter. तो हमने चार से पांच डायग्राम इंपॉर्टेंट बोले। सबसे पहले टीएस ऑफ एंथर, फिर microspore development, megaspore development, ovule का डायग्राम और डबल फर्टिलाइजेशन। ये पांच डायग्राम सबसे इंपॉर्टेंट है। और last but not the least monocot seed का डायग्राम। ये छह डायग्राम फर्स्ट चैप्टर में से बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम जाते हैं सेकेंड चैप्टर पे, ठीक है। तो देखो सेकेंड चैप्टर का वेटेज कितना है, अगेन सेवन टू एट मार्क्स इसका भी वेटेज है। तो इसमें से आपका जो गेम्यूल फॉर्मेशन है इसका आपको लेबलिंग करने के लिए बोल सकते हैं। हाइड्रा का कुछ इतना सिंपल क्वेश्चन नहीं आएगा। हाँ, ये लास्ट ईयर 2021 के बोर्ड्स में आया था, इसका लेबलिंग करने के लिए पूछा गया था। तो ये डायग्राम आपको अगर लास्ट ईयर ये लेबलिंग करने के लिए पूछा गया है तो इस साल हो सकता है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम आए। देखो ये क्वेश्चन 2021 में आया था, तो इस साल हो सकता है कि फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम आपको लेबल करने के लिए पूछें, तो ये वो बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। इसके लेबलिंग आप मेरी वीडियो में से देख के जा सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपको हिस्टोलॉजी ऑफ टेस्टिस के ऊपर क्वेश्चन आता ही आता है। This is very important diagram, इसको मैं जरा भी स्किप करने नहीं बोलूंगी। तो इस चैप्टर का सबसे पहला diagram S T S of testis. L S of testis draw करने नहीं बोलते, लेकिन आपको ये लेबल करने के लिए बोल सकते हैं। तो देखो अगर आपको बोला है हिस्टोलॉजी ऑफ टेस्टिस बनाओ, तो याद रखो आपको ये वाला डायग्राम बनाना है, ये वाला डायग्राम नहीं बनाना है। हिस्टोलॉजी बोला है तो टी एस बनाना है। तो पहला important diagram कौन सा है, टीएस ऑफ टेस्टिस। दूसरा important diagram कौन सा है, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का लेबलिंग। तीसरा important diagram कौन सा है, इसका सिर्फ लेबलिंग पूछा जाएगा, इतना डिफिकल्ट डायग्राम ड्रॉ करने के लिए नहीं देंगे क्योंकि बहुत ही ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होता है, ठीक है। पहला डायग्राम हमने क्या बोला, टीएस ऑफ टेस्टिस। दूसरा हमने बोला फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। तीसरा डायग्राम है ग्राफियन फॉलिकल का। This is very important, it can be asked. एक ग्राफियन फॉलिकल और एक सेकेंडरी ऊसाइट, इन दोनों में से एक डायग्राम आता है, ठीक है। ये मैमरी ग्लैंड्स वाला जो डायग्राम है ना, ये ड्रॉ करने के लिए नहीं आएगा। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा पूछा तो क्या पूछेंगे कि आपके निपल के पास जो डार्क कलर का एरिया होता है उसको क्या बोलते हैं, तो उसको हम बोलते हैं एरियोला। क्या बोलते हैं उसको हम, एरियोला, जहाँ से मिल्क इजेक्ट होता है, ठीक है। ओके, हाँ, तो पहला डायग्राम टीएस ऑफ टेस्टिस, दूसरा डायग्राम फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का लेबलिंग, तीसरा डायग्राम ग्राफियन फॉलिकल, चौथा डायग्राम आपको कंपलसरी है मेंस्ट्रुअल साइकिल का टेबल प्रैक्टिस करना है, कंपलसरी कंपलसरी कंपलसरी, क्योंकि या तो इसके ऊपर ब्रीफ क्वेश्चन आएगा या तो आपको डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन करने बोलेंगे, यानी पूरा फ्लो चार्ट बनाने बोलेंगे। तो third fourth diagram is menstrual cycle.
देन स्पर्मेटोजेनेसिस का साइकिल एक्सप्लेन करने बोलेंगे, नहीं तो ऊजेनेसिस का। तो फिफ्थ वाला कौन सा आएगा? गैमेट फॉर्मेशन, मेल गैमेट भी बोल सकते हैं, फीमेल गैमेट भी बोल सकते हैं। Then sixth diagram is structure of sperm. ये क्वेश्चन तो आता ही आता है, दिस इज वेरी, अभी लास्ट ईयर ये क्वेश्चन नहीं आया था तो हो सकता है इस साल ये क्वेश्चन आए। ऊजेनेसिस कभी ड्रॉ करने के लिए नहीं बोलते, लेकिन इसको इसके बेसिस पे ब्रीफ आंसर आता है, तो वहां पे अभी ब्रीफ आंसर चार मार्क्स का है, तो आपको भी पता है कि उसमें से एक मार्क्स डायग्राम के लिए रहता है। तो स्ट्रक्चर ऑफ स्पर्म ड्रॉ करने के लिए आएगा, ऊजेनेसिस ब्रीफ आंसर में पूछा जाएगा, तो अल्टीमेटली आपको ये ड्रॉ भी करना ही पड़ेगा, ठीक है। हाँ, ये सेवेंथ सबसे इंपॉर्टेंट डायग्राम अनफर्टिलाइज्ड एग, मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ। पहला important diagram TS of testis, दूसरा important diagram female reproductive system का लेब, लेबलिंग, तीसरा इंपॉर्टेंट डायग्राम ग्राफियन फॉलिकल, चौथा इंपॉर्टेंट डायग्राम मेंस्ट्रुअल साइकिल का फ्लो चार्ट, पांचवा इंपॉर्टेंट डायग्राम स्पर्म का स्ट्रक्चर, ठीक है, छठा इंपॉर्टेंट डायग्राम स्पर्मेटोजेनेसिस का फ्लो चार्ट, ठीक है, फिर सातवां important diagram structure of secondary oocyte, इसको आप अनफर्टिलाइज्ड ओवम भी बोल सकते हो। फिर आठवां इंपॉर्टेंट, ये वाला लेबलिंग के लिए आएगा, ये आपको कभी ड्रॉ करने नहीं बोलेंगे, या तो एक्सप्लेन करने बोलेंगे ब्लास्टुला फॉर्मेशन, या लेबल करने बोलेंगे, तो इसका लेबलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। गैस्ट्रुला लेबल करने के लिए बोलेंगे, इसके फंक्शंस पूछे जाते हैं आपको कि कौन से लेयर से क्या बनता है, ठीक है। डायग्राम के पॉइंट ऑफ व्यू से दैट्स इट। इसका भी आपको लेबल पूछेंगे, आपको डायग्राम दिया जाएगा, एरो निकाल के ए बी सी लिखा जाएगा और बोलेंगे इसको लेबल करो, ठीक है। जहां तक ड्रॉ करने की बात है तो सिर्फ सात डायग्राम सबसे इंपॉर्टेंट है जो मैंने ऑलरेडी बता दिए, बाकी इसमें से ड्रॉ करने लायक और कुछ नहीं है, ठीक है। ओके, चलो अब हम जाते हैं चैप्टर नंबर थ्री में। तो चैप्टर नंबर थ्री का वेटेज कितना है बच्चों, आपको ऑलरेडी पता है, फोर टू फाइव मार्क्स इसका वेटेज है। अब इसमें से आपको क्या क्या प्रैक्टिस करके जाना है, सबसे पहली बात, अब इसको ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है, बट आपको भी पता है ये टेबल आपको याद रखना है, ठीक है, कैरेक्टर्स आपको याद रखने हैं। इस, इस चैप्टर में डायग्राम एज सच कुछ नहीं है, ये टेस्ट क्रॉस आप ड्रॉ करके प्रैक्टिस कर सकते हो क्योंकि टेस्ट क्रॉस से रिलेटेड एक ना एक क्वेश्चन आता ही है। हाँ, इस चैप्टर में से ना नियो मेंडलिज्म के कॉन्सेप्ट अच्छे से करके जाओ, यानी कि एक्सेप्शंस जो हैं मेंडल के लॉ के एक्सेप्शन जो हैं, codominance, incomplete dominance, multiple alleles, ये फैक्टर्स अच्छे से करके जाओ, ठीक है। बाकी डायग्राम एज सच इसमें कुछ नहीं है, ठीक है। क्रोमोसोमल डिसऑर्डर्स, हाँ ये, ये डायग्राम, इस चैप्टर का ये डायग्राम देखो, इस पूरे चैप्टर में ड्रॉ करने लायक कुछ नहीं है एक्सेप्ट दिस, तो this is very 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 important. इस चैप्टर का ये क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप करके जा सकते हो, ठीक है। एक ये वाला डायग्राम, एक ये वाला डायग्राम, दो ही डायग्राम है इस चैप्टर में जो आप ड्रॉ कर सकते हो, बाकी कुछ ड्रॉ करने लायक नहीं है। बाकी तो सारे के सारे क्रॉसेज है, पुनेट स्क्वायर है, तो वो कुछ नहीं है, ठीक है, वो आपको सॉल्व करना पड़ेगा। तो थर्ड चैप्टर में से दो diagram, structure of chromosome and structure of X and Y chromosome, ठीक है। चलो अब आते हैं हम फोर्थ चैप्टर पे, मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस। तो मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस में आपको इसका भी वेटेज फोर टू फाइव मार्क्स, यानी एक्चुअली फोर टू सिक्स मार्क्स दिया गया है। इसमें कौन सा कौन सा डायग्राम इंपॉर्टेंट है, सबसे पहले ये वाला।
मैं एवरी मैक्लियोड मैकार्टी वाला डायग्राम, ये इंपॉर्टेंट है। फ्रेडरिक ग्रिफिथ का डायग्राम नहीं आएगा, बट ये डायग्राम इंपॉर्टेंट है, इसको ड्रॉ करके प्रैक्टिस करो। आपका चूहा आपने अगर ऐसे बनाया तो भी चलेगा, आपको एकदम एग्जैक्ट माइस का स्केच बनाने की जरूरत नहीं है। फिर उसके बाद हर्शी एंड चेज एक्सपेरिमेंट का आपको लेबलिंग पता होना चाहिए कि कौन सा स्टेप को क्या बोलते हैं। आपको ना पूरा डायग्राम दिया जाएगा, सिर्फ यहाँ पे ए, यहाँ पे बी और यहाँ पे सी दिया जाएगा और आपको बोलेंगे कि फाइंड आउट करो कि करेक्ट लेबल क्या है। तो इसका लेबलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। So this is the second diagram of this chapter. Third prokaryotes का डीएनए पैकेजिंग और फोर्थ आपका न्यूक्लियोसोम का structure. This is important diagram. दो मार्क के लिए तो यही डायग्राम आ जाता है, ठीक है। उसके बाद ना ये लेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, ये लिंकर डीएनए। ये लिंकर डीएनए आपको ऐसे दिया जाएगा, न्यूक्लियोसोम्स के बीच के डीएनए को क्या बोलते हैं, इधर पे ए दे देंगे और बोलेंगे फाइंड आउट करो ये क्या है। So this is linker DNA, तो इसका लेबलिंग इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद DNA replication very very important, ठीक है। उसके बाद सेमी कंजर्वेटिव, ठीक है, ओके ओके, हाँ ये ट्रांसक्रिप्शन यूनिट वाला diagram very important, this is the sixth diagram which is very important. उसके बाद trans processing of mRNA, this is also very important, ठीक है। आप बोलोगे मैम आप तो सब कुछ ही इंपॉर्टेंट बोल रहे हो, मैं सब कुछ इंपॉर्टेंट नहीं बोल रही हूँ, ठीक है। टीआरएनए मॉलिक्यूल, इसका ये वाला डायग्राम नहीं करना है, ये वाला डायग्राम करना है। This is very important, आपको ये लेबल करने के लिए भी आ सकता है या ड्रॉ करने के लिए भी आ सकता है। ट्रांसक्रिप्शन ये तो आप प्रैक्टिस करोगे, ये ब्रीफ आंसर के साथ जब आप प्रैक्टिस करोगे तभी इसका डायग्राम का प्रैक्टिस हो जाएगा, तो उसमें कुछ लोड लेने वाली बात नहीं है। लैक ओपेरॉन आपको लेबल करने के लिए आता है या फिर इसका मैकेनिज्म एक्सप्लेन करने बोलते हैं। तो लेबलिंग याद रखोगे तो साथ में थोड़ा सा डायग्राम भी प्रैक्टिस करने कर लेना। तो ये ड्रॉ करने के लिए भी पूछा जा सकता है या लेबल करने के लिए भी पूछा जा सकता है, ठीक है। बाकी डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का मोस्टली लेबलिंग आता है, ड्रॉ करने नहीं बोलते हैं। आपको समझो यहाँ से यहाँ स्टेप दे देंगे और यहाँ पे बोलेंगे कि इसको लेबल करो ये क्या है, तो मोस्टली लेबलिंग या इस प्रोसेस को बोलेंगे कि इसको लेबल करो ये क्या है, तो फिर डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का मोस्टली लेबलिंग आता है। तो चैप्टर नंबर फोर में भी पाँच से छः डायग्राम है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब आते हैं चैप्टर नंबर फाइव में। चैप्टर नंबर फाइव, हाँ, अब इसमें से कौन सा डायग्राम इंपॉर्टेंट है? इसमें ऐसे डायग्राम तो खास कुछ है नहीं। Urey and Miller experiment very important. Oparin Haldane theory Urey Urey और मिलर के एक्सपेरिमेंट की वजह से ही प्रूव हुई थी। तो एक ये डायग्राम और दूसरा क्रोमोसोमल एबरेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये दूसरा डायग्राम फिफ्थ चैप्टर का। उसके बाद ये लेबल्स के लिए आएंगे आपके टाइप्स ऑफ नेचुरल सिलेक्शन जो है उसमें stabilization natural selection, directional natural selection और डिसरप्टिव नेचुरल सिलेक्शन, ये तीनों का लेबल पूछा जाएगा कि ये कौन सा पीक है, ठीक है। तो नेचुरल सिलेक्शन के टाइप्स आपको पता होने चाहिए। ये तीसरा डायग्राम है। पहला डायग्राम कौन सा बोला मैंने आपको? उरे मिलर एक्सपेरिमेंट। दूसरा डायग्राम मैंने कौन सा बोला?
हाँ, क्रोमोसोमल एबरेशन, और तीसरा diagram types of natural selection. बस इतना ही है इस चैप्टर में डायग्राम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, हाँ क्वेश्चन नहीं, डायग्राम के पॉइंट ऑफ व्यू से। हाँ, सिक्स्थ चैप्टर में आते हैं, तो इसमें से तो भाई डायग्राम सभी इंपॉर्टेंट है। पहला diagram root tip last year पूछा गया था, रूट हेयर लास्ट ईयर पूछा गया था, तो इसको ड्रॉ करके जाओ, ये लेबल करने के लिए भी आ सकता है, ड्रॉ करने के लिए भी आ सकता है। सो पहला डायग्राम, ये डायग्राम नहीं आएगा। हाँ, दिस इज इंपॉर्टेंट क्योंकि यहाँ पर आपको अपोप्लास्ट और सिम्प्लास्ट पाथवे बताया गया है, so this is very important. Second diagram of this chapter very important. फिर उसके बाद एक बार ये प्रैक्टिस कर लेना, ये ड्रॉ करने नहीं बोलेंगे बट एक्सप्लेनेशन पूछ सकते हैं इसका, तो आप रफ प्रैक्टिस कर लोगे तो भी बहुत हो जाएगा। हाँ, L S of sieve tube, ये आपके इलेवेंथ स्टैंडर्ड का कॉन्सेप्ट है, तो इसको ड्रॉ करके जाओ, this is important. Third diagram. Fourth diagram transpiration process explain करने के लिए बोला जा सकता है, so this is also important. और पांचवा स्ट्रक्चर ऑफ गार्ड सेल, आपको गार्ड सेल का स्ट्रक्चर एक्सप्लेन करने बोलेंगे, इनके फंक्शंस पूछ सकते हैं, तो ये डायग्राम इंपॉर्टेंट है। तो इस चैप्टर में से पांच डायग्राम्स आपको करके जाना है, structure of guard cell, L S of sieve tube, फिर उसके बाद में रूट हेयर, रूट, अ, का स्ट्रक्चर, उसके बाद में अपोप्लास्टिक सिम्प्लास्टिक पाथवे का स्ट्रक्चर। सो ये चार पांच स्ट्रक्चर्स आपको इस चैप्टर से करके जाने हैं। सेवेंथ चैप्टर में आते हैं, इसमें डायग्राम एज सच कुछ नहीं है, ये फेजेस ऑफ ग्रोथ या ग्रोथ ये आपको लेबल के लिए पूछा जा सकता है, सो फर्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट। दूसरा आपको ये ग्रोथ रेट का अलग-अलग कर्व, अलग-अलग ग्राफ याद रखना है, ठीक है, so this is very important. Second, third, ये एक्सपोनेंशियल और सिग्मोइडल ग्रोथ कर्व, ये आप थर्टींथ चैप्टर में भी देखोगे, तो ये थर्ड ग्रा-, ग्राफ आपको आना चाहिए। उसके बाद ये फ्लो चार्ट आपको करके जाना है, वेरी इंपॉर्टेंट। फोर्थ, फिफ्थ, आपको ये टिप वाला एक्सपेरिमेंट पता होना चाहिए, ग्रोथ हार्मोन से रिलेटेड है, तो अगर ये एक्सपेरिमेंट पता होगा तो आपको रट्टा नहीं मारना पड़ेगा, so this is also important and that's it. बस बाकी कुछ डायग्राम पॉइंट ऑफ व्यू से ऐसे कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है इस चैप्टर में, ठीक है, ओके डन। अब आते हैं चैप्टर नंबर एट में, last chapter of today's video. Okay, so इस चैप्टर में आपका पहले पेज पे आपको लेबलिंग, ये तो पे-, सिंपल लेबल्स है, ये लेबल्स आप कर लो, क्या होता है, बड़े-बड़े ट्रीज में जो छोटे-छोटे होल्स होते हैं जहाँ से गैस एक्सचेंज होता है उसको लेंटिकल्स बोलते हैं, तो इसका लेबल कर लो। ये वाला डायग्राम का लेबलिंग आ सकता है, ठीक है। इसमें से मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट डायग्राम्स बता रही हूँ। लैरिंग्स का भी लेबलिंग पूछा जाता है कि लैरिंग्स कौन से बोन के ऊपर लोकेटेड है, ठीक है। हम्म, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। सबसे पहला इंपॉर्टेंट डायग्राम एल्वियोलाई का स्ट्रक्चर, दूसरा इंपॉर्टेंट डायग्राम बोर इफेक्ट का कर्व, तीसरा इंपॉर्टेंट डायग्राम ऑक्सीजन, ये अपना gaseous exchange, oxygen pickup, carbon dioxide tissue, oxygen release and carbon dioxide pickup at the tissue etcetera etcetera. चौथा।
सिंगल सर्कुलेशन, पांचवा डबल सर्कुलेशन, फिर उसके बाद एक्सटर्नल स्ट्रक्चर ऑफ, हाँ ये देखो ये ग्रैन्युलोसाइट्स का लेबल पूछा जाता है, ड्रॉ करने नहीं आता है, इसका लेबल पूछा जाता है, इसका भी लेबल आता है, ठीक है। हाँ ये हार्ट वॉल एंड पेरिकार्डियम ये ड्रॉ करने के लिए पूछा जाएगा, यहाँ पे आपको ज़्यादा करके लेबलिंग आती है, ठीक है। सातवां एक्सटर्नल स्ट्रक्चर ड्रॉ करने के लिए नहीं आता है, इंटरनल स्ट्रक्चर ड्रॉ करने के लिए आता है, दिस इज इंपॉर्टेंट। और conducting system of heart, this is important. देखो आठ डायग्राम हो गए जो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद और एक डायग्राम है आपका कार्डियक साइकिल का flow chart, this is very important. तो टोटल इस चैप्टर में से नौ डायग्राम्स आपको कंपलसरी करने हैं, और ये आर्टरीज और वेन्स वाला दस डायग्राम, ठीक है। पल्स पॉइंट्स ड्रॉ नहीं करना है, ये भी नहीं, ये भी नहीं। इसका लेबलिंग आ सकता है, डायग्राम तो ड्रॉ नहीं करने बोलेंगे बट लेबलिंग आ सकता है कि ये कौन सा पीक है, ये कौन सा पीक है, ये कौन सा पीक है, ऐसा लेबल्स आ सकता है, ठीक है। तो इस चैप्टर में से टोटल आपको टेन डायग्राम्स प्रैक्टिस करने हैं। आप जब लेबलिंग का प्रैक्टिस करेंगे तो लास्ट में आपके टेक्स्ट बुक के पेज में ये जो तीन डायग्राम्स दिया है इसका भी प्लीज़ लेबलिंग कर लेना कि लिम्फेटिक कैपिलरीज और लिम्फ नोड कहाँ पे होते हैं। ये लिम्फ नोड से रिलेटेड लेबलिंग के लिए ये डायग्राम काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इस तरीके से आपके आठ chapters, chapter number one to eight के इंपॉर्टेंट डायग्राम्स कौन से हैं, कौन से डायग्राम आपको ड्रॉ करने के लिए आएगा, कौन से डायग्राम में से सिर्फ लेबलिंग पूछेंगे, ये आप अपने लॉजिक के हिसाब से भी सोच सकते हो। पेपर के लिए आपके पास ढाई घंटा है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा लेंदी क्वेश्चंस दिए जाते हैं, तो बड़ा बड़ा डायग्राम कभी ड्रॉ करने के लिए नहीं आता है। डायग्राम हमेशा आपको ऐसा देते हैं जो आपका क्विकली ड्रॉ हो सके विदाउट एनी कॉम्प्लिकेशंस। तो ज़्यादा टाइम मत वेस्ट करो, अभी तक पढ़ना स्टार्ट नहीं किया है तो पढ़ना स्टार्ट करो। हम आपके लिए जनवरी से live one shot series start कर रहे हैं, ठीक है। बायो और फिजिक्स दोनों जनवरी से स्टार्ट होगा, तो इसके लिए भी हम आपको अपने चैनल पे और telegram group पे अपडेट देते रहेंगे। प्लीज़ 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 इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, अपनी तबीयत का ध्यान रखो और पढ़ाई चालू रखो। बच्चों बोर्ड एग्जाम आपका पोस्टपोन नहीं होने वाला है, इक्कीस फरवरी से ही बोर्ड्स चालू होने वाले हैं। आपको बोर्ड एग्जाम्स के लिए अभी से क्या क्या तैयारी करना स्टार्ट करनी चाहिए उससे रिलेटेड मैंने ऑलरेडी एक वीडियो चैनल पे डाला हुआ है, डूज एंड डोंट्स। प्लीज़ मेरी आपसे रिक्वेस्ट है वो डूज एंड डोंट्स वाली वीडियो जाके देखो, आपके लिए सच में बहुत ज़्यादा फायदेमंद साबित होगी। All the best for your preparation. I'll see you very soon. Bye bye everybody. Take care. Thank you for watching this video.